आज मैं आपको जीरा बिस्कुट बनाना सिखाऊंगी जीरा बिस्कुट बनाने के लिए हमें जीन चीजों की जरूरत होगी इसिंग शुगर 250 ग्राम, बटर मेल्टीट 250 ग्राम, आल पर पर पस लोर 375 ग्राम, यानी 1.5 कप, स्यूमन सीट 1 टेबल स्पून, साल्ट 1 टी स्पून, एग 1 अब सबसे पहले हम ओवन को 200 डिग्री सेटिग्रेट पर प्रीहीट कर लेंगे और उसके बाद बिस्कुट की त्यारी करते हैं अब सबसे पहले एक बाउल में आइज सीम सुगर डालेंगे और बटर डाल देंगे और इसे आपस में अची तरह मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें एक अंडा डालेंगे अब हम बीटर से इसे बीट करेंगे इसे पांच मिनट अची तरह मिक्स करने के बाद अब हम इसमें मेदा डाल देंगे और साथी स्यूमन सील्ट साल्ट अब इसे मिक्स करेंगे करें अब हम इसे बाद बीटर अब हम इसे बाद आढ देंगे करेंगे अब हम इसे हाथ से चितरा मिक्स करेंगे अब मिक्स करने के बाद यह जीरा बिस्कृट की डोग को हम आदे घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि यह सेट होगे उसके बाद हम इसे बेल कर बिस्कृट काटेंगे अदा घंटा फ्रिज में रखने के पाद अब हम इसे बेल लेंगे हलका समयदा डालेंगे करते हैं करते हैं करते हैं बेलने के बाद हम कटर से काट लेंगे कटर से काटने के बाद किते मयान से निकाल लेंगे और बिस्केट कटे वे यहां रखते चाहेंगे बिस्केट कटे वे यहां रखते चाहेंगे बाद अब बिस्केट्स हम और बिस्केट्स की इसको हम दोबारा बेलेंगे और दोबारा कटर से काट के बेक कर लेंगे अब बिस्केट्स हम ओवन में रखेंगे यह फिफ्टीन मिनट्स में बेक हो जाएंगे अब बिस्केट्स को बेक होने के लिए ओवन में रखते हैं यह फिफ्टीन मिनट्स में बेक हो जाएंगे टू हंडर्ड दिक्री संटिक्रेट पर सीरा बिस्केट्स बेक हो चुके हैं अब हम इसे ठंडा होने के लिए इसके आपर रखेंगे विया जज विया ए वे ए। विया एrid मिल ए लृ। पाम एिया ध्ट वे ए ? वे एाम ए ए व वे पुर वे शिया। 15-20 मिन में ठंडे हो जाएंगे जीरा बिस्कुट्स ठंडे हो चुके हैं बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही जबरदस्त त्यार हुए है बहुत ही रेसिपी है जरूर ट्राय कीजिएगा दौाओं में याद रिकिएगा अल्हाफिस